So Hey everyone, Welcome back to Sona Makeover, कैसे हो आप सब, I hope सब अच्छी होंगे, तो यहां पर आप इनके आइब्रोज देख सकते हैं, इनके जो आइब्रोज ढहें, आजकल इनके आइब्रोज के यहेरे काफ़ी डिस्टेंस में देख सकते हैं, तो कई बार ऐसा होता है कि हमारे आईब्रोस की जो ग्रोथ है वो अनिवन हो जाती है बहुत लाइट हो जाती है आईब्रोस तो चलिए आज हम यहाँ पर फिर से लेकर आए हैं एक आईब्रोस शेपिंग का टुटोरियल तो कुछ इस तरीके से पहले मैं इनर कॉर्नर से एक जो है यहाँ पर क्रियेट करूंगी और आज जो मैं प्रॉडक्ट यूज करी हूँ वो है अनस्तासिया डीप ब्रो जो कि आपने सबी बड़े आर्टिस्प के पास देखा होगा और इसका जो रिजल्ट है यह क्रीमी टेक्स्चर है इसका और बहुत ही नैचरल तरीके से इ अगर आपको पर ली आप किसी भी शेप में इसको यूज कर सकते हैं मतलब आइब्रोज की शेप चेंज कर सकते हैं वो पूरी की पूरी नैचरली लगीगी अब आइब्रोज को फिल करने के लिए हमें कौन सब ब्रश लेना होता है हमें लेना होता है एंगिलर शेप का ब्र तो इनर कॉर्ner से हेयर लाइट होते हैं तो आपको जब फिल करना है तो आपको वैसे ही करना है माना कि मेकप के तरो आप लोगों को किसी चीज को इन्हेंस करना है लेकिन उसको बिल्कुल भी फेक नहीं बनाना है अब मैं यहां पर आई बेस बनाओंगी आई बेस बनाने शर्क क्या होगा कि हमारी जो आई डोज हैं उनके लिए उनके जो शापनेश है वो बढ़ जाएगी प्रॉपर नीट अंड क्लीन तरीके से वो दिखेंगी और उपर से आई बेस भी बन जाएगा तो जब आप कलरफुल आई मेकप करते हो ग्लिटरी आई मेकप करते हो तो मैं आपको हमेसा यही सज़ेश्ट करूंगी कि आप पहले आई मेकप करो क्योंकि सब्स आपने बेस मेकप पहले कर लिए और उसके बाद आई मेकप करते टाइम पे हो सकता है आप से ग्लिटर गिर ताकि कोई भी प्राड़क्ट गिरे, मस्कारा लगे, लाइनर लगे, ग्लिटर गिरे, कुछ भी गिरे, सीमर गिरे, तो आप उसको जो है वाइप कर सते हो, तो ऐसे ही छोटी-छोटी टिप्स मैं आप लोगों को देना पसंद करती हूं, और मुझे बहुत अच्छा लगता है कि जब आप लोगो रिप्लाई देते हो ना साथ में, कि मैम हम आप से ये सीक रहे हैं, हम आप से वो सीक रहे हैं, तो मुझे ट्रस्ट में और भी ज़्यादा हिम्मत मिलती है, कभी अगर मैं ठकी भी रहती हूं तो फिर भी मेरा मन करता है वीडियो बनाने का, कि नहीं यार दो, ढई लाके लोग मेरा इंतजार कर रहे हैं, मेरी वीडियो का इंतजार कर रहे हैं, तो मैंने इतना ज्यादा तो कभी सोचा नहीं था कि इतना ज्यादा, आप लोग मुझे प्यार और सपूर्ट दोगे, बट चलो मेहनत कर रही हूं तो आप साथ दे रहे हों, और मैं इसलीह के चाहते हूं कि जो लोग मुझसे सीख रहे हैं बाहर मैं पैसे खर्च करके सीखने कि उर्क जरुरत ना पड़े क्योंकि मैंने भी मनी के नाम पर बहुत ध्थ कीखे खाये हैं इसलिए मैं नहीं चाहती कि जो मेरे साथ वा है वो आप लोगों के साथ भी हो इसलिए मैं आप लोगों को जैसे सिखाती हूँ आप लोग उसको नोट किया कि ये मिलते हैं नेक्स वीडियो में